Everyone, welcome to UP online coaching. UP online coaching के इस चैनल पर यूपी टेट पर्यावरण का क्वेश्चन वाइज मैं सिलेबस कवर करवा रहा हूँ। सात वीडियो मेरे आ चुके हैं, 175 से 180 क्वेश्चन मैं कवर कर चुका हूँ। आज 200 क्वेश्चन कवर हो जाएंगे और Best 500 का ये दोस्तों सीरीज है, जो पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं उनके लिए था इतना। अब विलंब न करते हुए बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र है? तो दोस्तों क्वेश्चन के पहले कुछ बातें मैं आपको बतलाना चाहता हूं। वन रिपोर्ट प्रत्येक दो वर्ष में प्रकाशित की जाती है। क्वेश्चन ये भी एग्जाम में आ सकता है कि one report Indian state of forest report IFSR कितने वर्षों में प्रकाशित की जाती है? तो 2002 वर्षों में प्रकाशित की जाती है। यह जो रिपोर्ट 31 दिसंबर 2019 को आई। यह सोलहवीं वन रिपोर्ट थी दोस्तों। इसके आधार पर इस क्वेश्चन को प्रिपेयर किया गया है। उन्नीस सौ सतासी से वन रिपोर्ट प्रत्येक दो वर्ष पर जारी की जाती है। एक बार ऐसा हुआ था, अब अगर काउंट करेंगे आप उन्नीस सौ सतासी से 2019 तक तो सत्रहवीं वन रिपोर्ट होनी चाहिए थी, लेकिन 2007 में वन रिपोर्ट नहीं आई थी। किन्हीं कारणों बस कारण जानना आपके लिए आवश्यक नहीं है। इस रिपोर्ट को भारतीय वन संरक्षण विभाग तैयार करता है, जिसका मुख्यालय देहरादून में है। तो कहने का मतलब यह है, ये दो वर्षों पर डेटा चेंज होता रहता है, कुछ होता भी है, कुछ परमानेंट बने हुए हैं। तो हम लेटेस्ट डेटा के साथ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र लेटेस्ट जो आया है इकतीस दिसंबर 2019 को, उस, उसके अनुसार भी और पहले भी मध्य प्रदेश। तो विकल्प सही है पहला। भारत में सबसे ज़्यादा वन का जो क्षेत्रफल है वो किसका है? मध्य प्रदेश का है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के संदर्भ में वनों का उच्चतम प्रतिशत मिलता है। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के संदर्भ में वनों का सबसे ज़्यादा प्रतिशत कहाँ मिलता है? विकल्प पे विचार करें तो विकल्प के हिसाब से सही होगा मिजोरम, क्योंकि 85.41%, 85.41% वन यहाँ पर पाए जाते हैं मिजोरम में। लेकिन अगर यही विकल्प में लक्षद्वीप भी होता तो लक्षद्वीप में दोस्तों 90.33% वन पाए जाते हैं, जितना भी लक्षद्वीप का क्षेत्रफल है। तो विकल्प में लक्षद्वीप नहीं है तो विकल्प सही होगा मिजोरम। और अगर केंद्र शासित प्रदेश भी पूछता, आगे आगे बढ़ते हैं उसमें देखेंगे आता रहेगा भारत के किस राज्य या संघीय क्षेत्र। देखिए यहाँ पर राज्य भी बोला है और संघीय क्षेत्र भी बोला है। और पिछले क्वेश्चन में क्या कहा था? पिछले क्वेश्चन में वो विकल्पों में से पूछ रहा था किस राज्य या संघीय क्षेत्र के भौगोलिक क्षेत्रफल का अधिकतम भाग वनाच्छादित है। क्वेश्चन को पढ़ने से स्पष्ट होगा होगा यह अभी प्रतिशत वाला प्रश्न है। राज्य भी पूछा है, संघीय क्षेत्र भी पूछा है, तो लक्षद्वीप अभी अभी मैंने बतलाया, विकल्प सही होगा बी। अगर यही संघीय क्षेत्र क्वेश्चन में ना रहता तो केवल राज्य कहता तो मिजोरम 85.41 और 90.33% वनाच्छादित हैं या इन इन स्थानों पर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। भारत में सबसे कम वन क्षेत्र किस राज्य में है? भारत में सबसे कम वन वाला क्षेत्र किस राज्य में है? तो यह दोस्तों है 1620 स्क्वायर किलोमीटर के आसपास है हरियाणा। हरियाणा में सबसे कम वन पाए जाते हैं। अगर विकल्प में राज्य के अलावा केंद्र शासित प्रदेश भी रहता तो और तो इसका आंसर सही हो जाता चंडीगढ़, चंडीगढ़, चंडीगढ़ सही हो जाता। लेकिन चूंकि केंद्र शासित प्रदेश है भी नहीं और चंडीगढ़ विकल्प में भी दोस्तों नहीं दिया है, तो इसलिए जो है यही है हरियाणा इसका सही उत्तर होगा। कहने का मतलब भारत में सबसे कम वन क्षेत्र हरियाणा में पाया जाता है, लेकिन लेकिन अगर केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो चंडीगढ़ में पाया जाता है। दोनों को एक साथ कंपेयर करें तब भी तब दोस्तों चंडीगढ़ हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन है? तो दोस्तों विकल्पों में से जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं उसमें सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल की बात कर रहा है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और अनुमान लगाइए। Andaman and Nicobar, Andaman and Nicobar. अगर यही प्रतिशत वाला पूछता तो फिर से लक्षद्वीप हो जाता, प्रतिशत वाला पूछता तो सब फिर से लक्षद्वीप हो जाता। सबसे कम वन वाला राज्य जो है हरियाणा है, सबसे अधिक वन वाला राज्य मध्य प्रदेश है, सबसे ज़्यादा प्रतिशत वन वाला राज्य मिजोरम है, सबसे कम प्रतिशत वन वाला राज्य पंजाब है। थ्री पॉइंट कुछ है, three point six seven percent है। सिर्फ एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, भारत में सबसे कम वन प्रतिशत वाला राज्य पंजाब है दोस्तों, सबसे कम वन प्रतिशत वाला राज्य पंजाब है। और 2019 के भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार इक्कीस दशमलव छः सात, इक्कीस दशमलव छः सात क्षेत्रफल जो है, मतलब टोटल एरिया का इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत वनावरण है भारत में, और वृक्षावरण है two point eight nine, two point eight nine. ये करंट की चीज़ हो गई, यूपी टेट सुपर टेट में नहीं, सुपर टेट में पूछ सकता है, यूपी टेट में तो नहीं ही पूछेगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बतला दूं, सबसे दो हज़ार उन्नीस लेटेस्ट डेटा के अनुसार 2019 में जो प्रकाशित हुई है प्रत्येक वर्ष सोलहवीं वन रिपोर्ट थी दोस्तों, इक्कीस दशमलव छः सात वनावरण है, इक्कीस दशमलव छः सात वनावरण है और वृक्षावरण है दोस्तों, means total forest plus tree cover है 24.56%, 24.56%। जी, जी, अगर आप इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत को दो दशमलव आठ नौ प्रतिशत से ऐड करेंगे तो चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत आएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों, विलंब न करते हुए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारत में वन संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? भारत में वन संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था 1980 में। अभी पिछले वीडियो में भी मैंने इस क्वेश्चन को डाला था क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वन संरक्षण अधिनियम 1980, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। ये तीन अधिनियम तो आपको याद ही रखने हैं। अधिनियम के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो लाया था, आप वीडियो को चेक कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग कहाँ स्थित है? दोस्तों भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग विभाग कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। देहरादून कहाँ पर है? तो उत्तराखंड में है। भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग क्या है? तो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग ही तैयार करता है वन स्थित रिपोर्ट, प्रत्येक दो वर्ष पर। Indian state forest report of every two year prepared by भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग, इसका मुख्यालय देहरादून में है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ स्थित है? अभी तक वन संरक्षण की बात हो रही थी, वन की, अब बात हो रही है दोस्तों वन्य जीव की। ध्यान दीजिएगा, भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय वन्य जीव संस्थान भी दोस्तों देहरादून में स्थित है। विकल्प सही है पहला, देहरादून में स्थित है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर नाइन, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो वन अनुसंधान संस्थान भी देहरादून में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? देहरादून में। देहरादून में तीन चीजें स्थित हैं, एक बार फिर से रिपीट करता हूं। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है, भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून में स्थित है, भारतीय वन संरक्षण विभाग देहरादून में स्थित है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, question number ten, World Wildlife Fund W W F का प्रतीक जानवर कौन सा है? दोस्तों वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का प्रतीक जानवर है giant panda. Giant panda. World Wildlife Fund की स्थापना 1961 में हुई थी। कब हुई थी? 1961 में। हालांकि कल मैंने उन्नीस सौ बासठ बतलाया था आप लोगों को, लेकिन ध्यान दीजिएगा वहां विकल्प में 1961 नहीं था, तो अप्रॉक्सीमेट जो विकल्प था वो उन्नीस सौ बासठ सही था। लेकिन exactly World Wildlife Fund की स्थापना डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ चुका है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म भी यूपी टेट के एग्जाम में पूछ चुका है, ज्वाइंट पांडा या विशाल पांडा आप बोल सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? दोस्तों चिपको आंदोलन के प्रणेता हैं चंडी प्रसाद भट्ट। आपके दिमाग में सुंदरलाल बहुगुणा भी आ रहा होगा, लेकिन मैं एक बार फिर से क्लियर करना चाहता हूं, चिपको आंदोलन के प्रणेता चंडी प्रसाद भट्ट हैं। चंडी प्रसाद भट्ट ने उन्नीस सौ चौंसठ में दासोली ग्राम स्वराज मंडल की स्थापना की थी। दासोली ग्राम समाज मंडल की स्थापना की थी। आगे चलकर यह संस्था चिपको आंदोलन की आधार भूमि बनी। वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में वनों की कटाई के विरोध स्वरूप चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई। उन्नीस सौ तिहत्तर में वनों की कटाई के विरोध स्वरूप चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई थी और इस आंदोलन के सहायक कर्ता सुंदरलाल बहुगुणा ने भी इस आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्नीस सौ बयासी में दोस्तों चंडी प्रसाद भट्ट को रैमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिल चुका है, जिसे एशिया का नोबल पुरस्कार कहा जाता है। एशिया का नोबल पुरस्कार कहा जाता है रैमन मैग्सेसे पुरस्कार को। तो ये मिल चुका है किसको? चंडी प्रसाद भट्ट को। तो यहां पर विकल्प पहला सही होगा अगर दोनों ऑप्शन में है। अगर दोनों ऑप्शन में नहीं है, कोई एक है तो उसे लगा सकते हैं, लेकिन अगर ऑप्शन में दोनों है तो चंडी प्रसाद भट्ट ही बेस्ट आंसर होगा।
यूपी में सबसे ज़्यादा वन वाला जिला कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा वन वाला मतलब सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र। सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? क्षेत्र मतलब क्षेत्रफल वाला जिला है सोनभद्र। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, यूपी में सबसे कम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? सबसे कम वन क्षेत्र वाला जिला है दोस्तों भदोही, लेकिन भदोही विकल्प नहीं है। भदोही का इस समय नाम है वर्तमान में संत रविदास नगर। संत रविदास नगर सबसे कम वन क्षेत्र वाला जिला है, संत रविदास नगर यूपी में सबसे कम वन क्षेत्र वाला जिला है। ध्यान दीजिएगा, सोनभद्र प्रतिशत में भी सबसे ज्यादा है और क्षेत्रफल में भी सबसे ज्यादा है। भदोही क्षेत्रफल में भी सबसे कम है और प्रतिशत में भी कम, सबसे कम है। हो सकता है क्वेश्चन आगे आए, लेकिन मैं फिर से रिपीट करता हूं आपको, सबसे ज्यादा वन का क्षेत्रफल सोनभद्र में है यूपी के जिलों में, और सबसे ज़्यादा प्रतिशत वन का क्षेत्रफल भी सोनभद्र में है। सबसे कम वन वाला वन क्षेत्रफल वाला जिला भी संत रविदास नगर है और सबसे कम प्रतिशत वन क्षेत्रफल वाला जिला भी संत रविदास नगर है। अभी अभी जो ऊपर भारत के परिप्रेक्ष्य में हम देख रहे थे, उसे हम विश्व के परि सॉरी उत्तर प्रदेश के जिलों के परिप्रेक्ष्य में अभी अभी हमने देखा। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है दोस्तों तीन मार्च को। कब मनाया जाता है? तीन मार्च को मनाया जाता है, तीन मार्च को। इसमें एक कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन हो इसलिए होता है, विश्व वन्य जीव दिवस विश्व के अलग-अलग देशों में दोस्तों अलग-अलग तिथियों पर मनाया जाता है। यहाँ तक कि अमेरिका में विश्व वन्य जीव दिवस चार दिसंबर को मनाया जाता है। भारत में वन्य जीव सप्ताह दो से आठ अक्टूबर के मध्य मनाया जाता है। दो से आठ अक्टूबर के मध्य वन्य जीव सप्ताह भारत में मनाया जाता है। चार दिसंबर को अमेरिका में मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है, ये तो आपको पता ही है। इक्कीस, लेकिन इक्कीस जून पे जाने की आवश्यकता नहीं है। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, जबकि विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च को मनाया जाता है। विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च को मनाया जाता है। मार्च दो हज़ार तेरह के प्रारंभ में बैंकॉक में एक वो समिट आयोजित हुई थी जिसका नाम था साइट्स का समिट था, convention of international trade in in endangered species of wild wild flora and fauna के पर वहाँ पर जो बैठक हुई उसे कोप सिक्सटीन की बैठक कहते हैं। उसी बैठक में, साइट्स की बैठक में यह निर्णय लिया गया कि विश्व वन्यजीव दिवस अब तीन मार्च को प्रतिवर्ष मनाया जाएगा। बीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को संयुक्त राष्ट्र महासभा के अड़सठवें वार्षिक सत्र के दौरान भी तीन मार्च को प्रतिवर्ष वर्ष विश्व वन्यजीव जीव दिवस मनाने का निर्णय लिया गया। अर्थात तीन मार्च ही बेस्ट आंसर है। चार दिसंबर या कोई और डेट रहे तो उसे नहीं लगाना है। अब जबकि संयुक्त राष्ट्र संघ भी तीन मार्च को डिक्लेयर कर चुका है तो तीन मार्च को ही विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा कब हुई थी? पिछले वीडियो में यह क्वेश्चन था। राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा देखिए दोस्तों, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी से आती है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ छियासी सता छियासी से लागू हुआ, मतलब सत्तासी से लागू हुआ था राष्ट्रीय वन नीति। तो राष्ट्रीय वन नीति में ही ये प्रावधान किया गया कि, कि कितने देश के कितने भागों पर होना चाहिए वृक्षावरण या वनावरण बोल लीजिए, वनावरण प्लस वृक्षावरण। और यह क्यों किया गया प्रावधान? क्योंकि इंटरनेशनल नॉर्म्स है, इंटरनेशनल नॉर्म के अनुसार ही one third area should be occupied by वृक्षावरण और वनावरण, दोनों को मिला करके। तो राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कहिए या इंटरनेशनल नॉर्म्स के अनुसार कहिए, एक one third area mean thirty three point three three percent, three thirty three point three three percent area का एरिया पर वन होना जरूरी है किसी भी देश में। कौन सा जंगल पृथ्वी ग्रह के फेफड़े के रूप में जाना जाता है? अगला प्रश्न है, कौन सा जंगल पृथ्वी ग्रह के फेफड़े के रूप में दोस्तों जाना जाता है? तो अमेजन वर्षावन पृथ्वी ग्रह के फेफड़े के रूप में जाना जाता है, अमेजन वर्षावन। क्वेश्चन विकल्प सही है डी। अमेजन वर्षावन ये चौड़ी पत्तियों वाला वर्षावन होता है। दक्षिणी अमेरिका का एक देश है दोस्तों अमेजन। अमेजन में अमेजन रिवर भी है, दुनिया की सबसे बड़ी नदी अमेजन है, सबसे लंबी नदी नील है, आपको पता है। तो अमेजन वर्षावन, अमेजन वर्षावन को हम अमेजन रेन फॉरेस्ट भी बोलते हैं। और यह अमेजन वर्षावन, अमेजन बेसिन जो है, बेसिन मीन्स अमेजन रिवर जो है उसके आसपास का जो एरिया है वो अमेजन बेसिन, उस एरिए को ही हम पृथ्वी ग्रह के फेफड़े के रूप में पहचानते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो वनस्पति पाई जाती है, चौड़ी पत्तियों वाली वनस्पति पाई जाती है, लगातार कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर ऑक्सीजन मुक्त करती है। पृथ्वी की लगभग 20% से अधिक ऑक्सीजन अमेजा अमेजन वर्षा वनों द्वारा उत्पादित होती है। पृथ्वी पर जितना भी ऑक्सीजन का उत्पादन होता है उसमें 20% से अधिक, 80% में पूरी दुनिया, 80% में पूरी दुनिया और 20% से अधिक ऑक्सीजन का उत, उत्सर्जन या उत्पादन कह लीजिए अमेजन वर्षा वनों के द्वारा होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ की जो पत्तियाँ होती हैं बहुत चौड़ी होती है, नमी युक्त होती हैं, मतलब क्लाइमेट उसका उसके लिए अच्छा है। इसीलिए अमेजन वर्षावन को पृथ्वी ग्रह के फेफड़े, यानी पृथ्वी ग्रह पर जितने भी मनुष्य रहते हैं या पृथ्वी ग्रह के फेफड़े के रूप में जाना जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत में दोस्तों स्थापित जो पहला राष्ट्रीय उद्यान है उसका नाम है जिम कार्बेट राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। यह किस जिले में है? सॉरी, किस राज्य में है? तो उत्तराखंड राज्य में है, भारत के उत्तराखंड राज्य में है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान है, यह बात तो बिल्कुल सही है दोस्तों। लेकिन इसकी स्थापना 1936 में हैली नेशनल पार्क के रूप में हुई थी। मतलब जब 1936 में इसकी स्थापना हुई थी तो इसका नाम हैली नेशनल पार्क था। यह उत्तराखंड के नैनीताल जिले में है दोस्तों। यहाँ पर वर्ष उन्नीस में सर्वप्रथम प्रोजेक्ट टाइगर की भी शुरुआत की गई थी। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? पिछले वीडियो में मैंने आपको बतलाया 1973 में हुई थी। 1973 में जब प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई उसी के बाद भारत का राष्ट्रीय पशु टाइगर कराया, नहीं तो उसके पहले लायन था यानी शेर था। भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है दोस्तों? भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व है नीलगिरी। नीलगिरी इसकी स्थापना कब हुई थी? 1986 में हुई थी। अब ये बायोस्फीयर रिजर्व नेशनल पार्क कौन डिक्लेयर करता है? यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है जिसका नाम है यूनेस्को। यूनेस्को द्वारा यह निर्धारित किया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, क्वेश्चन नंबर 19, भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो मन्नार की खाड़ी। लेकिन ध्यान रखिएगा यह एक सागरीय बायोस्फीयर रिजर्व है। मन्नार की खाड़ी कहाँ है? भारत और श्रीलंका के बीच में है। भारत और श्रीलंका के बीच में है मन्नार की खाड़ी। यह एक सागरीय बायोस्फीयर रिजर्व है। सागरीय हो या स्थलीय हो, भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है यह। क्लियर? बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों। अगला प्रश्न क्या है? भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? तो दोस्तों भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिश नेशनल पार्क। कौन सा? Hemis national park. Bharat का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिश नेशनल पार्क। अब ये हेमिश नेशनल पार्क कहाँ पर है? हेमिश नेशनल पार्क दोस्तों इस समय लद्दाख में है। कहाँ पर है? इस समय लद्दाख में है। तो बीसवें का विकल्प सही होता है ए। पहले जम्मू एंड कश्मीर में आया करता था, लेकिन Jammu and Kashmir reorganisation act के तहत जब जम्मू जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, उसके बाद यह अब कहाँ पर है? तो अब यह लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? भारत में प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू हुआ। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में, प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर और गिर, गिर सिंह परियोजना उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में गिर सिंह परियोजना। अब गिर सिंह परियोजना इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि एशियाटिक लायन पूरी दुनिया में केवल गिर राष्ट्रीय उद्यान में ही पाए जाते हैं भारत के। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारत में प्रोजेक्ट हाथी या प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई? तो उन्नीस सौ बानवे में। देखिए दोस्तों, ये biosphere reserve, wild life sanctuary और नेशनल पार्क तीन हो गए, प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट, इन ये पांच टॉपिक जो अभी अभी इस वीडियो में रिपीट हो रहे हैं, इनके ऊपर मैंने अलग से एक घंटे का यानी पांचों टॉपिक पे पांच घंटे का वीडियो है। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट को चेक करेंगे, उसमें लिखा होगा स्टैटिक जीके बाई ई आर मान सिंह, वहां पर आपको मिल जाएगा। अलग अलग से ये प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, प्रोजेक्ट एलिफेंट क्या है। तो ऐसे तो प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ, प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू हुआ, आप केवल रट रहे हैं उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ, उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू हुआ, लेकिन इसका मतलब क्या है, कैसे एसोसिएटेड होते हैं, national park, wild life sanctuary, hot spot और बायोस्फीयर रिजर्व में डिफरेंस क्या होता है, ये सब आपको वहाँ पर जानने को मिल जाएगा। भारत में कुल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं? अगला प्रश्न है, भारत में कुल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं दोस्तों? तो भारत में कुल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। भारत में कुल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं दोस्तों? तो भारत में कुल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न क्या है? बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? बायोस्फीयर रिजर्व शब्द, शब्द का सबसे पहले प्रयोग, बायोस्फीयर रिजर्व इंग्लिश है, हिंदी में इसे कहते हैं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र का सर्वप्रथम प्रयोग एडवर्ड सुयस ने किया था। किसने किया था दोस्तों? एडवर्ड सुयस ने किया था। अब आज के आखिरी प्रश्न पर आते हैं, येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? इसके पहले मैं एक चीज़ आपको बतलाना चाहता हूँ कि ओजोन परत को मापने की जो इकाई होती है वो डाप्सन होती है, और किसी देश में उसके भौगोलिक क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत अगर वनाच्छादित है तो वह जापान में है। सबसे ज़्यादा वन प्रतिशत के रूप में किस देश में पाए जाते हैं? तो 68.5% जापान जो है वो वनों से ढका हुआ है। 68.5% जापान वन से ढका हुआ है। हालांकि सबसे ज़्यादा वन रसिया में पाए जाते हैं, लेकिन प्रतिशत के रूप में सबसे ज़्यादा प्रतिशत किस देश का एरिया वन से ढका हुआ है तो वो जापान है दोस्तों। कौन सा है? जापान है। बढ़ते हैं Yellowstone national park. Yellowstone national park कहाँ पर स्थित है? तो विकल्प देखिए आपके सामने है, बिहार, केरल, मध्य प्रदेश, कोई नहीं। विकल्प सही होगा डी, इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि ये भारत का नेशनल पार्क ही नहीं है। ये दोस्तों येलो स्टोन नेशनल पार्क संयुक्त राज्य America, United State of America का प्रथम राष्ट्रीय पार्क है, यानी प्रथम नेशनल पार्क है। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम national park Yellowstone national park है। इसकी स्थापना 1872 में हुई थी। ध्यान दीजिएगा, 1972 की बात नहीं कर रहा हूं, 1872 में अमेरिका में इसकी स्थापना प्रथम राष्ट्रीय पार्क के रूप में हुई थी। यह पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका का कुछ एरिया है, व्योमिंग, मोंटाना और इडाहो, इस, इस एरिया में फैला हुआ है दोस्तों। ओल्ड फेथफुल गीजर इसी नेशनल पार्क में स्थित है। ओल्ड फेथफुल गीजर, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, ये नाम आप पहली बार सुन रहे हैं ओल्ड फेथफुल गीजर, तो आप गूगल कर लीजिएगा। इसके अतिरिक्त ग्रैंड, ग्रैंड कैनियन भी यहीं पर स्थित है। दो चीज़ें यहीं पर स्थित हैं येलो स्टोन नेशनल पार्क में, इसीलिए ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बार बार पूछ लिया जाता है। क्या इस येलो स्टोन नेशनल पार्क से ज़्यादा महत्वपूर्ण तो ग्रैंड कैनियन है। अब ग्रैंड कैनियन क्या है, इतना टाइम नहीं है कि यहाँ पर हम डिटेल में उस पर चर्चा करें। ग्रैंड कैनियन, ग्रैंड कैनियन यहीं पर पाए, इसी नेशनल पार्क में है, और ओल्ड फेथफुल गीजर भी इसी नेशनल पार्क में है। दोस्तों ये था हमारा कुछ उत्तर प्रदेश बायोस्फीयर रिजर्व, नेशनल पार्क के ऐसे क्वेश्चन जैसे उत्तर प्रदेश में कौन से ज़िले में सबसे ज़्यादा वन पाया जाता है, कौन से ज़िले में सबसे कम वन पाया जाता है और सब प्रतिशत के रूप में सबसे ज़्यादा कौन सा है, ये इन सबसे रिलेटेड था। और उत्तर प्रदेश और भारत के परिप्रेक्ष्य में मतलब Indian forest service forest Indian forest report के जितने क्वेश्चन आते हैं वो आपने देखा। UP TET, C TET, super TET में कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। यह काफ़ी महत्वपूर्ण था दोस्तों, क्योंकि यूपी में यूपी टेट अगर आप दे रहे हैं, सी टेट में तो नहीं, लेकिन यूपी टेट में आपसे ये पूछ सकता है कि उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं और उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे ज़्यादा प्रतिशत वन पाए जाते हैं, उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे कम वन पाए जाते हैं, उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे कम प्रतिशत वन पाए जाते हैं। हालांकि पूछने को तो ये भी पूछ सकता है सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है। तो सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला दोस्तों लखीमपुर खीरी है। सबसे कम क्षेत्रफल वाला उत्तर प्रदेश का जिला भदोही है, नोट नोट कर लीजिए। सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद है। सबसे कम जनसंख्या वाला जिला उत्तर प्रदेश का महोबा है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जिला गाजियाबाद है। सबसे कम और सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जिला गौतम बुद्ध नगर है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, नोट कर सकते हैं तो नोट कर लीजिए। सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला भदोही है, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी है, सबसे कम जनसंख्या वाला जिला महोबा है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जिला गाजियाबाद है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला ललितपुर है। सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जिला गौतम बुद्ध नगर है और सबसे कम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ सकता है, अभी तक तो पूछा नहीं है, लेकिन अगर पेपर टफ बना तो कुछ भी पूछ सकते हैं। आपको तैयार होकर एग्जाम में जाना है, केवल चार छह पॉइंट ही है। आज के लिए इत-, इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और अगर ना पसंद आए तो लाइक करने की कोई आवश्यकता नहीं है। Thanks for.